दोस्तो मेरा नम पिंटो बॉंडल है और आज की वीडियो में मैं बात करने वाल है रेस्टोरेंट के बारे में सो रेस्टोरेंट बेसिकली जो कंसेप्ट है वो 17 सेंचुरी में ही चालू हो गया था सबसे पहला नियुक टीयुकं हो था 1 1786 फ्रांस के पेरी में अकल नाम भी प्रेंच में है सबसे पहला प्रॉनॉंस इस बडिए करते ही बनाउंस के बारे में कित्तर थाइब करूशकों होकते हैं अर्छ डिंटर्टियर फने वर्यूल चिडियरे इक डिंट नीविए तरिक or डिस्ट आइ गिडिस्टरून डिंट कुले दिन्हिक एना प्रन ट्रेस्टोRений सब्सका प्रेंट ऐना चीमें test आप इसका नाम आते हैं वह फाइन डाइनिंग डिस्टोरेंट इस बेसिकली फाइन डाइनिंग के अंदर भी हाइप साब कर सकते हैं जो होता है प्रिमियम फाइन डाइनिंग जिसमें आपको प्रॉपर ड्रेस कोड भी होता है आप एक समझ लो आप एक बलेजर पैन के नहीं जा रहे हो आप एक बलेजर पैन के नहीं जा रहे हो आप एक प्रिमियम फाइन डाइनिंग रिस्टोरेंट उसके बाद जो आता है समय इतने में इतना स्ट्रिक्निस नहीं होता हो जहाँ पर खाने का प्रॉपर भी होता है ओभी कम रहता है अप बैसिकली जाके आप खाना कहा सकते हो so fine dining में क्या होता है जो खाने का इतना किम्मत की होता है बिसिकलिए ऑफ जो ambience वहापे रहता है उसका प्राइज होता है ओ आपको जो इसी प्रोवाइट क्या जाता है आपको खाना को इलाके दे रहा है उसका जो charge है वहाई डाइनिंग में लग जाता है इसलिए खाना वहाँ पे इत्ता प्राइज होता है वहाँ पे चाय भी पिते हो तो बहुत महेंगा होता है उसका में रिजन यही है कि जो एम्बियन्स आपको प्रोवाइट कर रहा है उसी का पैसा लेता है and casual dining इसलिए सस्ता होता है कि casual dining में उसके बास पैसा है तो फाइन डायनीं नहीं जाएगा उसके बाद हमारे category में आ जाता है cafe और coffee house जो basically cafe है वो भी french term है वो भी इसका literal meaning coffee house ही है so cafe में क्या होता है आपको बहुत सारे type के coffee मिल जाता है वो एक coffee bar है एक तरह का जहाँ पे आप coffee के साथ बहुत सारे उसके साथ pastry होते है केक होते है आप coffee के साथ जो जो चीज़े जाती है कोई type का breads होगे बहुत type का bread मिल जाता है आपको coffee shop में आप coffee shop के menu देखोगे तो उसमें यही सारे चीज़े रहता है और उसके बाद आ जाता है bistro so bistro is basically एक जो small restaurant है उसी को bistro बोला जाता है जिसमें आपको coffee भी मिल जाएगा जिसमें आपको खाना भी मिल जाता है अभी और एक bistro के साथ और एक चीज़ रहता है जो है brasserie brasserie एक ब्रैसरी का जो लिट ब्रैसरी एक french word है उसका जो literal meaning है वो है brewery so जो भी restaurant है जो भी जगा जो भी place actually जो भी pub जो भी bar अपना खुद का brewery अपना खुद का brewer provide करता है आपको वो जगे को हम brasserie काते हैं उस जगे को हम उस जगे में आपका menu भी एक मिल जाता है like different different beer का different different beer वही पर खुद produce करता है इंडिया में भी आपको कुरगाओं side brasserie मिल जाता है जो खुद का brewery है उनका घुट और उसके बाद हम से कुजिन की शाय हूं इस में इसमें सारे कुजिन नेर बिश्णिकर भूट हो इतलियन भी मिल जाएगा उसका इंडיयान हान भी मिल जाएगा उसे आपको और भी बहुत सारा कुजिन इस लिए कहा जाता कि अ सिर्फ करता है एक सब्सक्राइब पिन लिजैनिक एन्हेट कड़नक के इतालियन नहीं खैन्ड के सब्सक्राइब कर रहा आपको अघर एक युरॉपियन एतने खैन्हेज हो सकता है जो बसरुपेन हम आपको सब्सक्राइब तो इसी को अगर कोई वो कुछ पर्टिकुलर जगा का है पर्टिकुलर स्टेट का पर्टिकुलर कुछ खाना सर्व कर रहा है तो उसको एथिनिक रिस्टुरेंट कहा जाता है अगर वो पर्टिकुलर है उस चीज में ठीक है वो इतालियन एथिनिक रिस्टुरेंट भी हो सकत है उसके बाद हम आ जाते हैं दूसरा confusion में जो है बार एंड पब बार एंड पब लगभग शे में बट उसके दोनों के अंदर कुछ difference रहता है कि सबर का जो फुल-फर हम है ओवार अन्रोोता है बार में सब्सक्राइबर और एंड घृरर एंड एलकोहल टुन होता है कि आपको सारी आपको पता है कि वहां पर इलकोहल नॉन रह यदि क्षार्थ दिर稀क्डрий इन अब आरोड पड़र है कि बार थोड़ा साफ फॉर्मल ल हो लींड है लाइसेंस प्लेस होता है बड़ा सा होते शोटा बार भी उते हैं तो पोड़ा स्टेथ होते हैं पब अब कभी गया हो तो फब चेशना होता है प sinking लोग इता टार कमें सावाइन थे कि एक सऺड़ा में चा UP men रखेकिन चियोंसक्ति यह तो यह थो उसक्तिय करता एक बाइकिन square में बहुत भारी-भारी खाना में पुर्स भी आपको मिल जाता है पब बेसिकली पब्लीक हाउस है जो थोड़ा कैजूल होता है बार से उसमें थोड़ा लिमिटेड ओप्शन रहता है ड्रिंग्स के मामले में बार में आपको एक वाइड रेंज मिल जाएगा बहुत सारे ड् थोड़ा अपग्रेड बर्जन है और पाप थोड़ा कहें थोड़ा कैजूल है थोड़ा उसमें अब जाके सब कुछ खा सकते हो पब्लीक हाउस जैसे होता है उसमें बहुत सारे कैजूलीटी आपको देखने के मिल जाएगा और बार थोड़ा फॉर्मल होगा बार थोड़ आपके बस कुछ बार और पॉब में तो रौट इन फॉड़ा को वाये थो ख़ड़ा काज़ा थोड़ा के जब दीए और जालो समय फॉर्ब आपके यह को तो अद समय प्रिंस होता है तो जाको पर आपके ऑन सबस्त को वार्च्तर अचरों बार, सबस्तर कार न धाए हॉर् से हमारा hotel में क्या होता है cafeteria होता है उसमें आपको जो वो बैसिकर इंप्लॉईज के लिए रखा जाता है cafeteria और वो भी एक restaurant के category में ही आता है वो भी एक जगा है जहां पर हम लोग खाना खाते हो लाइक वो भी एक country place है इसलिए वो भी मुझे categorize करना था इसमें I think मैंने सारे confusion आपका दूर कर दिया there is first food restaurant also so first food restaurant basically क्या होता है कि वहां पर आपको first food मिल जाता है first food आप क्या समझते है जो speedly आपको provide किया जाता है mcdonald's pizza hut हो गया burger king हो गया सारे first food restaurant क्योंकि उसमें आपको खाना प्रोवाइट करने में ज्यादा टाइम नहीं लगदा एक आप fine dining restaurant में जाओगे उसमें आधा गेंटे बाद आपका खाना जो अपने order किया वो शायद आएगा बट जब एक first food restaurant में जा रहे हो अब तब में भी हो पे busy हो आप आपिज में काम करें अप आप जा रहे हो एंड italy आपको जो खाना प्रोवाइट करता है वहां पर माइड बेग टोकेन सिस्टन रहता है अगर जादा भी होता है चांए जादा बैसिकलि वह इसी मकसद से बनाता है कि आप खाना जो है आपको आप व्रोवाइट कर से फ़र please let me know the feedback and all and if you have any topic in your mind like कौन सा टोपिक में आपको वीडियो छिये तो आप आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो तांक यू पर वाचिंग और स्टेटीन